नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या स्टूडेंट्स अपना स्टडी सेंटर और अपना रीजनल सेंटर एडमिशन के बाद चेंज कर सकते हैं या फिर नहीं, और चेंज कर सकते हैं तो उसकी क्या प्रक्रिया है, क्या एलिजिबिलिटी है। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, हर IGNOU स्टूडेंट के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो इस वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी जरूर देखें। आप सभी के लिए लेकर आने वाला है ह्यूज सरप्राइज, बहुत बड़ा सरप्राइज जो कि जल्द ही आने वाला है। तो इसलिए आप लगातार मेरे चैनल पर बने रहिए और मेरे code P C twenty twenty one जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसका इस्तेमाल करके आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लीजिए और आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। Unacademy लेकर आया आप सभी के लिए फरवरी ऑफर जो कि पूरे फरवरी तक वैलिड है। इसमें क्या है, P C twenty twenty one code जो कि यहाँ पर आपको लिखा हुआ नजर भी आ रहा है और जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो P C twenty twenty one code का आप इस्तेमाल कीजिए और एस एस सी एग्जाम का प्लस सब्सक्रिप्शन लेंगे आप एक साल का तो आपको तीन महीने का एडिशनल मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल जाएगा। और अगर आप एस एस सी एग्जाम का सब्सक्रिप्शन लेंगे दो साल का तो आपको छह महीने का एडिशनल मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल जाएगा। एस एस सी एग्जाम का रिवाइज रिन्यूअल सब्सक्रिप्शन लेंगे आप तो एक साल के सब्सक्रिप्शन पर तीन महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा, दो महीने दो साल के सब्सक्रिप्शन पर छह महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा। और अगर आप एस एस सी प्लस bank का कॉम्बो लेंगे तो एक साल के सब्सक्रिप्शन पर छह महीने का फ्री मिलेगा और दो साल के सब्सक्रिप्शन पर बारह महीने का फ्री मिलेगा। ये ऑफर पूरे फरवरी में वैलिड है। तो P C twenty twenty one code का इस्तेमाल कीजिए, Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लीजिए और आपको मिलेगा एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो तुरंत ही Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लीजिए। All set, let's crack it. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं स्टडी सेंटर की। काफ़ी सारे स्टूडेंट इस तरीके के होते हैं जिनको जब एडमिशन करवाया जाता है उस समय उनको इतनी जानकारी नहीं हो जाती और नहीं हो पाती, और जो भी उनको स्टडी सेंटर दिखता है उसी को ही वो चूज़ कर लेते हैं या जो उनको दिया जाता है उसी को ही वो उसमें एडमिशन के टाइम पर ले लेते हैं। लेकिन उसके बाद जब वो वहाँ पर स्टडी सेंटर में जाते हैं, वहाँ देखते हैं कि क्या माहौल है, किस तरीके से पढ़ाई होती है, किस तरीके के वहाँ पर टीचर पढ़ाई करवाते हैं, क्या प्रक्रिया है पूरी, तो उसके बाद उनको लगता है कि नहीं, ये स्टडी सेंटर मेरे लिए मेरे लिए ठीक नहीं है और मुझे किसी और स्टडी सेंटर में लेना चाहिए ताकि मैं उस दूसरे स्टडी सेंटर में पढ़ सकूं, या मेरे दोस्त भी दूसरे स्टडी सेंटर में जाते हैं वहाँ पर, उसमें वहाँ पर अच्छी पढ़ाई है इस स्टडी सेंटर के मुकाबले। तो उस केस में आप अपना स्टडी सेंटर जो है अगर चाहते हैं तो बदल सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और चीज़ बता दूं कि कई बार ऐसा होता है कि जो स्पेसिफिक कुछ टेक्निकल कोर्सेज इस तरीके के होते हैं, कुछ स्पेसिफिक कोर्सेज इस तरीके के होते हैं। मान लीजिए बी ए है, बी कॉम है, तो इसमें तो लगभग सभी स्टडी सेंटर जो है वो बी ए की भी बी कॉम की भी पढ़ाई ज़्यादातर करवाते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ पढ़ाने के लिए इतना नहीं होता। और इनकी पढ़ाई लगभग सभी करवाते हैं। लेकिन कुछ इस तरीके के टेक्निकल कोर्सेज होते हैं, मान लीजिए साइकोलॉजी के ऊपर कोर्स हो गया, मान लीजिए नर्सिंग के ऊपर कोर्स हो गया, तो अब हर स्टडी सेंटर इनकी पढ़ाई नहीं करवाता। तो अगर इस तरीके की कोई स्थिति होती है, कोई लैंग्वेज कोर्स है, तो उसमें एक या दो स्टडी सेंटर ही होते हैं पूरे REGIONAL CENTRE के पास, तो फिर आपके जो ऑप्शंस होते हैं स्टडी सेंटर चूज़ करने के वो कम हो जाते हैं। तो अगर ऐसा केस है तो फिर तो आपको उसी स्टडी सेंटर में करना होगा जो कि आपको दिया गया है, क्योंकि दूसरा उस REGIONAL CENTRE के अंदर और कोई स्टडी सेंटर ऐसा है ही नहीं जो कि ये पढ़ाई जो आपने टेक्निकल कोर्स या कोई स्पेसिफिक कोर्स लिया है वो करवाता है। लेकिन उसके अलावा आप चाहें तो अपना स्टडी सेंटर चेंज कर सकते हैं एक REGIONAL CENTRE के अंदर। ये आपको इस तरीके का फॉर्म फिल करना होता है। इसका लिंक आपको पीडीएफ फॉर्मेट में ये मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगा। चाहे तो आप इसी को ही डाउनलोड करके प्रिंट करवा के इसी को ही कर लीजिए, या फिर खुद आप इस तरीके से इस फॉर्मेट में अपने हिसाब से लिखकर अपने इस REGIONAL CENTRE में जमा करवा सकते हैं। फॉर्मेट सिंपल है, डेट लिखनी है अपनी, format for change of study centre, अपना इनरोलमेंट नंबर आपके पास है, प्रोग्राम, आपका नाम आपको पता है और स्टडी सेंटर का कोड। अगर स्टडी सेंटर का कोड नहीं पता तो IGNOU एडमिशन डिटेल गूगल में डालिए, वहाँ पर जो लिंक आएगा उस पर लिंक पर आप क्लिक कीजिए। उसके बाद अपना इनरोलमेंट नंबर डालना होता है, कोर्स कोड डाल, प्रोग्राम कोड डालना होता है और वो जो सिक्योरिटी कोड होता है वो डालना होता है। और फिर जो खुल जाता है उसके राइट साइड में जब आप देखेंगे, सॉरी लेफ्ट साइड में जब आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। तो वहाँ पर से स्टडी सेंटर कोड आप देख सकते हैं। उसके बाद चेंज ऑफ स्टडी सेंटर, यानी कि नया स्टडी सेंटर में आपको यह पहले वाले में नया स्टडी सेंटर लिखना है और ओल्ड स्टडी सेंटर को दूसरे कॉलम में आपको भरना है। और उसके बाद फिर अपना एड्रेस, रीज़न क्या है, किस कारण से आप उसको स्टडी सेंटर चेंज करना चाहते हो वो लिखना है, सिग्नेचर और कॉन्टैक्ट नंबर और चाहे तो ईमेल आईडी आप लिख सकते हैं। और इसको सबमिट कर देना अपने REGIONAL CENTRE में और आपका एक महीने के अंदर ही अपना आपका स्टडी सेंटर चेंज कर दिया जाता है। तो अब बात करते हैं आपके REGIONAL CENTRE की। REGIONAL CENTRE की बात करें तो जब आप एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं तो आपको कई बार आप अब उस शहर में जिस शहर में आपका पहले REGIONAL CENTRE था वहाँ आप, आप नहीं पढ़ सकते, तो आपको REGIONAL CENTRE चेंज करना होता है। तो उसमें REGIONAL CENTRE और स्टडी सेंटर दोनों ही एक साथ चेंज हो जाते हैं। ठीक, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, इसी फॉर्मेट में आपको लिखना है REGIONAL CENTRE। उसके बाद जो ये एड्रेस लिखा हुआ है ये द्वारका REGIONAL CENTRE का है, उसके हटा के जो भी आपका अभी का REGIONAL CENTRE होगा उसको लिखना है। आप उसका इनरोलमेंट नंबर, प्रोग्राम नेम लिखना है, study centre code, phone number और उसके बाद फिर नया REGIONAL CENTRE और यहाँ पर ओल्ड REGIONAL CENTRE. इसको फॉर्मेट को आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं, लेकिन आप इसको खुद से पेन कलम से खुद भी लिख सकते हैं। बस ये आपको जो फॉर्मेट दे रखा है उसको आपको फॉलो करना होगा। ठीक, ओल्ड REGIONAL CENTRE में आपको वो REGIONAL CENTRE लिखना होगा जो कि आपका अभी है और न्यू REGIONAL CENTRE में जिस REGIONAL CENTRE को आप चाहते हैं। अब इसको सबमिट कहाँ करना है, कई बार बच्चों के बीच में ये कंफ्यूजन होता है, तो इसको ओल्ड REGIONAL CENTRE में सबमिट करना होता है। ठीक, ओल्ड REGIONAL CENTRE में आपको इस फॉर्म को REGIONAL CENTRE को में सबमिट करना होगा, जो कि आपका पुराना REGIONAL CENTRE वहाँ सबमिट करना होगा। फिर वो वहाँ पर से आपकी जितनी भी स्टूडेंट डिटेल्स हैं उनको नए REGIONAL CENTRE में ट्रांसफ़र कर देंगे और वही एक महीने के करीब में आपका चेंज हो जाता है और नया REGIONAL CENTRE में अब आपकी सारी डिटेल आ जाती हैं। ये भी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतने। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।